दोस्तों इंडियन गवर्मेंट ने अंडमार और निकोबार आइलेंड पर 75,000 करोड के इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को अप्रूव कर दिया है यह प्रोजेक्ट ग्रेट निकोबार आइलेंड में 16,610 हेक्टेर्स के प्रिस्टीन फॉरस्ट के एक्रॉस प्लान के गए है इस प्रोजेक्ट में एक इंटरनाशनल पोर्ट, इंटरनाशनल कंटेनर ट्रांस्चिप्मेंट टर्मिनल, टाउन्शिप और पावर प्लांट्स मुझूद है एक ऐसे समय में जब चाइना दिन मदिन इंडियन ओशन में एग्रिसिव होता जा रहा है अंडमान निकोबार आइलेंड की स्ट्राजिक लोकेशन भारत के लिए एक मजबूत हत्यार की तरह आक्ट कर सकती है और साथ ही यहाँ पे बनने वाला इंटरनाशनल कंटेनर पोट भारत को ग्लोबल शिपिंग ट्रेड में एक मेजर प्लेयर बना देगा जिससे लाखो नौकरियां डेवलेप होंगी हला कि कई क्रिटिक्स ने इस प्रोजेक्ट में होने वाले डिफॉरस्टेशन को लेके चिंता जताई है क्योंकि ये आईलेंड शॉम्पेंट ट्राइब्स और रेर फ्लोरा एंट फॉना एस्पसीज जैसे की निकोबार मेगापोर्ट और लेधर बैक टैटल्स का होम लैंड है दोस्तों इस प्रोजेक्ट को लेके आपका क्या उपीनन है कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा